Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ADRENALINE INJECTION के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में, जानेंगे उसके Dose वगैरह क्या होते हैं, साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह क्या डेवलप होती है और कौन से वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस रहते हैं ये इंजेक्शन के। तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं टाइटल स्लाइड के अंदर, तो यहाँ पे लिखा है कि LIFE SAVING MEDICINE. तो जितने भी अलग-अलग LIFE SAVING MEDICINES होते हैं उसमें ये इंजेक्शन जो है वो ऐड होता है कि ADRENALINE INJECTION जो है वो LIFE SAVING MEDICINE कहा जाता है, because ये कुछ ऐसे इमरजेंसी कंडीशंस के अंदर यूज़ किया जाता है कि जो काफ़ी जानलेवा होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में समझो कि ये इंजेक्शन को आप यूज़ करते हैं तो पेशेंट की जो लाइफ है वो बचाई जाती है। तो इसी के कारण उसको LIFE SAVING MEDICINE जो है वो कहा जाता है। तो सीखते हैं डिटेल में ADRENALINE INJECTION के बारे में ये लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। अब आपके लिए हमने disease and medicine related course भी लॉन्च किया है PHARMAROCKS की ऐप ऊपर, कि जहाँ पे आप अलग-अलग बीमारियाँ और उनके इलाज के बारे में सीख पाएंगे। साथ ही अलग-अलग मेडिसिन्स के बारे में आपको वहाँ पे VIDEO LECTURES मिल जाएंगे, STUDY MATERIAL मिल जाएगा कि जो आप पीपीटी एंड पीडीएफ के तौर पे वहाँ पे एक्सेस कर पाओगे, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में एक साल तक। तो डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS और एक्सेस करिए disease and medicine related course और जानिए बेसिक यूज़ ऑफ मेडिसिन्स और उनके वर्किंग के बारे में। तो study material, test series and VIDEO LECTURE के लिए ज़रूर से डाउनलोड करिए PHARMAROCKS की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, और APPLE iPhone यूज़र्स भी उसको यूज़ कर सकते हैं ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करके। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझते हैं ADRENALINE INJECTION के बारे में। तो ये इंजेक्शन जो हम कहें तो LIFE SAVING MEDICINES के अंदर इंक्लूड होता है और जितने भी अलग-अलग पॉपुलर लाइफ सेविंग ड्रग्स है तो उसी में से ये एक ADRENALINE INJECTION भी काफ़ी पॉपुलर है, because ये ऐसे जानलेवा कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि कार्डियक अरेस्ट किसी को आता है, Anaphylaxis shock वगैरह जो आते हैं, तो ऐसे जानलेवा कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ये इंजेक्शन को इमरजेंसी कंडीशंस के अंदर यूज़ किया जाता है। साथ ही आप यहाँ पे उसके वायल्स एंड एम्प्यूल्स को देखो तो उसके ऊपर आपको कुछ इन्फॉर्मेशंस मिलेगी, जिससे यहाँ पे आप देखो कि आर एक्स लिखा है, मतलब कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, और यहाँ पे लिखा है कि फॉर इंट्रामस्कुलर एंड सबक्यूटेनियस, मतलब कि ये जो इंजेक्शन है वो इंट्रामस्कुलर और सबक्यूटेनियसली खास कर दिया जाता है। और इंट्रावेनस के लिए यहाँ पे लिखा है कि आईवी आफ्टर द डाइल्यूशन, तो प्रॉपर डाइल्यूशंस करने के बाद ही वो इंट्रावेनसली दिया जाता है कि जिससे साइड इफेक्ट्स वगैरह ना हो। फिर यहाँ पे आप देखें तो एड्रीनालिन को दूसरा कहा जाता है, एपिनेफ्रिन भी कहा जाता है। और ये जो इंजेक्शन की जो हम स्ट्रेंथ देखें तो वो रहती है वन मिलीग्राम पर एम एल, कि समझो कि आप उसका एक एम एल जितना इसमें से कंटेंट लेते हैं तो उसके अंदर वन मिलीग्राम जितना एड्रीनालिन जो है वो एज अ ड्रग कंटेंट उसके अंदर प्रेजेंट होता है। और जो डाइल्यूशंस देखें तो वन जेम वन थाउजेंड जितना डाइल्यूशन होता है, मतलब कि one gram in one thousand M L इस जैसा उसका मीनिंग होता है। तो अब आपके माइंड में सवाल ये होगा कि एड्रीनालिन क्या है या फिर एड्रीनलिन क्या है, वो अब हम समझते हैं। तो adrenaline also known as a epinephrine, कि एड्रीनलिन को हम एपिनेफ्रिन भी कहते हैं और ये एक टाइप का हार्मोन है कि जो हमारे एड्रीनल ग्लैंड्स जो है वो रिलीज करते हैं। तो एड्रीनल ग्लैंड्स कहाँ पे होती है, तो यहाँ पे आप देखो ये किडनी से, और किडनीज के ऊपर ये जो आप ग्लैंड्स जो देख, दो देख रही है कि दोनों किडनीज के ऊपर एक एक ये एड्रीनल ग्लैंड जो है वो आपको देखने को मिलेगी, कि जिसको हम कहते हैं एड्रीनल ग्लैंड्स, और वो काम करते हैं हार्मोन रिलीज करने का, और वो हार्मोन से एपिनेफ्रिन। तो एपिनेफ्रिन एंड एड्रीनलिन दोनों सेम ही है, एड्रीनलिन को ही एपिनेफ्रिन जो है वो कहा जाता है। तो कुछ इंजेक्शंस के ऊपर आप एपिनेफ्रिन भी लिखा हुआ देखेंगे और कुछ इंजेक्शंस के ऊपर एड्रीनलिन लिखा हुआ होगा। तो ये हो गई बात हार्मोन की कि जो नेचुरली हमारी बॉडी के अंदर तो प्रोड्यूस होता ही है, बट साथों साथ उसको मेडिसिनली भी बनाया जाता है कि जो कुछ लाइफ थ्रेटनिंग इमरजेंसी कंडीशंस होती है उनके इलाज में भी एज अ मेडिकेशन जो है वो ये यूज़ होता है, कि जिसके अलग-अलग फंक्शंस है हमारी बॉडी के ऊपर, जैसे कि वो ब्लड सर्कुलेशन को एनहांस करवाता है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है और कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को भी इंक्रीज करने में हेल्प करता है, कि जिससे हमारे बॉडी के अंदर कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म से प्रॉपर ग्लूकोज जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो अब समझते हैं कि कौन से अलग-अलग फंक्शंस है ये एड्रीनलिन के। तो सबसे पहला जो उसका की फंक्शन हम देखें तो वो है हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज करता है, कि ये जो नेचुरली हमारी बॉडी के अंदर जब रिलीज होता है एड्रीनल ग्लैंड्स में से, तो उसका फंक्शन ये होता है कि जो हमारे हार्ट रेट जो है वो प्रॉपर मेंटेन रखने में हेल्प करता है, कि जो जब ये एड्रीनलिन प्रॉपर अमाउंट के अंदर रिलीज़ होता है तो हमारे हार्ट रेट जो है वो प्रॉपर रहते हैं, और जब कोई ऐसी कंडीशन आए कि हार्ट रेट हमारे कम हो रहे हैं तो उस वक्त वो ऑटोमेटिकली एड्रिनल ग्लैंड में से रिलीज़ होके हमारे हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज़ करवाएगा। तो एक एक्शन रहती है एड्रीनलिन की कि वो इंक्रीज़ करवाता है हार्ट रेट। दूसरा, ये ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज़ करवाने में हेल्प करता है कि जैसे उसकी हार्ट ऊपर, हमारे हार्ट के ऊपर असर होती है, उसी तरह से ही हमारे जो ये ब्लड वेसल्स होते हैं, ब्लड वेसल्स के ऊपर भी उनकी असर होती है कि ये ब्लड वेसल्स को वो आ, क्या करता है, उनका कॉन्ट्रैक्शंस करवाता है, उनको टाइट करवा देता है, जिससे ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज होता है। तीसरा रीज़न ये है कि वो एयर पासेस को जो है वो इंक्रीज़ करवाता है कि जब किसी पर्सन को समझो कि ब्रीथिंग में डिफ़िकल्टी हो रही है तो ये एड्रीनलिन क्या करेगा, हमारे जो ये लंग्स के अंदर या फिर रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर रहे जो ब्रोंकाइज या सिर्फ या फिर ब्रोंक्यूल्स है या फिर विंड पाइप है वगैरह को डायलेट करके आसानी से एयर पासेस करवाने में हेल्प करेगा कि जिससे जब भी कोई ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी होती है तो वो ठीक हो जाए। चौथा हम उसका फंक्शन देखें तो वो है कि प्यूपिल्स जो हमारी आंखों के अंदर होती है उनको एनलार्ज करवाता है कि जब एड्रिनल ग्लैंड एड्रीनलिन को रिलीज़ करती है तो क्या होता है कि वो प्यूपिल्स के एनलार्जमेंट में हेल्प करता है। फिर जो ब्लड सर्कुलेशन जो है वो अच्छे से करवाता है और redistributing blood to the muscles की मसल्स की ओर अच्छे से ब्लड को पहुंचाने का काम करेगा। साथों साथ जो कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म है वो भी इंक्रीज करवाता है, जिससे प्रॉपर अमाउंट में जो है वो ग्लूकोज प्रोड्यूस और उसके प्रोड्यूस होने की मात्रा भी जो है वो मैक्सिमाइज हो जाती है, जिससे अब जो ब्रेन को जो ज़रूरियात होती है शुगर की या फिर जो ग्लूकोज की हम कहें तो वो पूरी हो जाती है। तो यहाँ पे आप देखो उसकी जो इफेक्ट है हमारे बॉडी के जो कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स है, जैसे कि हार्ट के ऊपर उसके असर देखो तो हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज करता है। तो जब किसी पर्सन्स को हार्ट रेट कम हो जाते हैं तो ये फंक्शन का हम जो है वो बेनिफिट लेते हैं एड्रीनलिन इंजेक्शन देकर कि समझो कि किसी के हार्ट रेट काफ़ी कम हो चुके हैं, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम हुआ है, कार्डियक अरेस्ट वगैरह हो जाते हैं, तो उस वक्त क्या होता है, हार्ट रेट काफ़ी कम हो जाते हैं, तो उस वक्त ये इंजेक्शन हेल्प करता है हार्ट रेट को इंक्रीज करवाने में। उसी तरह से किसी का ब्लड प्रेशर काफ़ी गिर चुका है अचानक से, तो उस वक्त क्या करेगा ये इंजेक्शन आपके ब्लड प्रेशर को इंक्रीज करवाता है। तीसरा उसके फंक्शन का बेनिफिट है रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऊपर हम देखें तो जो एयर पासेस जो है वो अच्छे से करवाता है कि जो लंग्स तक जो एयर जो पहुंचनी चाहिए प्रॉपरली वो पहुंचाने का काम करेगा। बिकॉज ये जो हमारा एयरवेज होता है उसका पाथवे को क्या कर देता है, इस तरह से ब्रॉड कर देता है, डायलेट कर देता है, जिससे जो हवा है वो आसानी से हमारे लंग्स तक पहुंच सके। फिर जो आंखों के ऊपर हम देखें तो प्यूपिल्स को डायलेट करवाता है। फिर जितने भी अलग अलग हमारे ऑर्गन्स होते हैं वहाँ पे जो मसल्स होते हैं वहाँ पे प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन करवाता है। फिर जो लीवर के थ्रू मेटाबॉलिज्म अच्छा करवाता है कि जो लास्ट में हमारे ब्रेन को जो नीड होती है ग्लूकोज की वो पूरी करता है। तो ये सब फंक्शंस रहते हैं एड्रीनलिन के। तो इसी पर से उसके बेसिक यूज़ है ADRENALINE INJECTION के। तो सबसे पहले तो ऐसी इमरजेंसी कंडीशन और ऐसी सीरियस कंडीशन जैसे कि कोई इंसेक्ट बाइट हुआ, कि कोई इंसेक्ट्स का बाइट हुआ है, या फिर कोई एलर्जिक रिएक्शंस हो चुके हैं आपको फूड के कारण, किसी ड्रग्स की एलर्जी के कारण, या फिर किसी भी ऐसे सब्सटेंस के कारण आपको ऐसी एलर्जी हुई कि वो वो एलर्जी काफ़ी सीरियस है, वेरी सीरियस एलर्जिक रिएक्शंस, तो उसको ट्रीट करने के लिए इमरजेंसी में ये इंजेक्शन को जो है वो यूज़ किया जाता है। फिर जिन लोगों को ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी होती है कि इमरजेंसी कंडीशन ऐसी है कि पर्सन को ब्रीथिंग करने में काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा है, सांस लेने में काफ़ी दिक्कत आ रही है, तो इस वक्त ये ADRENALINE INJECTION को जो है वो दिया जाता है। तीसरी कंडीशन हम देखें तो हार्ट के जो फंक्शंस होते हैं उसको स्टिम्युलेट करता है, वहाँ पे ब्लड फ्लो जो है वो अच्छे से करवाता है, जिसके कारण वो इमरजेंसी कंडीशन में यूज़ किया जाता है कि जब किसी को कार्डियक अरेस्ट आता है, हार्ट अटैक की कंडीशंस जिसको हम कहते हैं, तो उस वक्त हमारे हार्ट के जो फंक्शन है उसको स्टिम्युलेट करने के लिए फिर से हार्ट आपका नॉर्मल फंक्शनिंग करे उसके लिए ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। फिर increase the blood pressure in emergency conditions where sudden drop of blood pressure, मतलब कि कुछ बार ऐसी कंडीशंस प्रोड्यूस होती है कि उस वक्त किसी पर्सन का ब्लड प्रेशर अचानक से काफ़ी कम हो जाता है, कि जिसको हम कहते हैं कि ब्लड प्रेशर काफ़ी लो हो जाना। अब समझे कि ब्लड प्रेशर काफ़ी लो हो जाए तो वो जानलेवा कंडीशन बन सकती है, तो उस वक्त ज़रूरी है वो ब्लड प्रेशर जो कम हो गया था उसको इंक्रीज करवाने की। कि मान लो कि किसी पर्सन का जो ब्लड प्रेशर है वो हो गया था 40 एम एम एच जी जितना हो चुका था, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर सिर्फ 40 तक पहुंच गया था। तो अब हमारा टारगेट है कि नॉर्मल सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर होना चाहिए 120 एम एम एच जी जितना होना चाहिए। तो 40 से 120 तक जो करना है कि मतलब कि ब्लड प्रेशर को इंक्रीज करवाना है, तो उस वक्त ये इंजेक्शन जो है वो आपकी हेल्प करेगा कि इमरजेंसी कंडीशन में ये ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज करके देगा पर्सन का कि जब उसका ब्लड प्रेशर काफ़ी लो हो चुका है। पांचवा उसका हम यूज़ देखें तो जो ट्रीट्स करता है हाइव्स एंड ईचिंग को, कि यहाँ पे आप देखो इस तरह से समझो कि आपकी स्किन ऊपर रैशेस वगैरह हो चुके हैं, सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस के कारण ऐसे हाइव्स देखने को मिल रहे हैं और वहाँ पे आपको काफ़ी ईचिंग हो रही है, तो उस वक्त ये इंजेक्शन जो है ये कंडीशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। छठा हम यूज़ देखें तो जो स्वेलिंग हो जाती है कि यहाँ पे आप ये देखो कि फेस के ऊपर आप इस तरह से स्वेलिंग्स देख सकते हैं, फिर यहाँ पे लिप्स के रीजन में स्वेलिंग वगैरह देख रहे हैं, थ्रॉट के रीजन में काफ़ी स्वेलिंग मतलब कि सूजन आ जाती है, तो उसको रिड्यूस करने के लिए कि इसको हम क्या कहते हैं कि एनाफाइलैक्सिस भी कई बार कहते हैं कि ऐसे कुछ सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस कि जिससे आपके चेहरे के ऊपर इस तरह से सूजन आ जाती है, लिप्स के ऊपर सूजन आ जाती है, आंखों का जो रीजन होता है वहाँ पे भी आपको ऐसे काफ़ी सूजन देखने को मिलती है कि जैसे कोई इंसेक्ट बाइट हो जाता है और उसके बाद ऐसा प्रॉब्लम होता है तो ये इंजेक्शन यूज़ होता है कि जैसे कि मधुमक्खी के बाइट से समझो कि आपको ऐसे सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस हो गए हैं तो उस वक्त भी ये इंजेक्शन जो है वो आपके लिए यूज़फुल हो सकता है। फिर सातवां हम देखें यूज़ तो it also reduce the swelling of tongue, कि यही जो स्वेलिंग है उस जो अंदर की ओर ओरल कैविटी के अंदर है और टंग के आसपास है तो भी ये इंजेक्शन जो है वो हेल्प करेगा उसको ट्रीट करने में। तो ये हो गए उसके बेसिक यूज़। अब जानते हैं कि ये काम कैसे करता है। तो एड्रीनलिन जो है वो स्पेशली टारगेट करता है अलग अलग जो रिसेप्टर्स होते हैं उसमें से जो अल्फा वन रिसेप्टर्स होते हैं उनके ऊपर उसकी इफेक्ट हम देखें तो क्या करता है कि अल्फा वन रिसेप्टर्स के थ्रू एपिनेफ्रिन क्या करता है, इंक्रीज करवाता है वास्कुलर स्मूथ मसल्स के कॉन्ट्रैक्शंस को। मतलब कि जो हमारे स्मूथ मसल्स होते हैं उनका कॉन्ट्रैक्शंस करवाता है और इंक्रीज करवाता है ब्लड प्रेशर। मतलब कि इस तरह से समझो कि आपकी ये ब्लड वेसल है उसका ये इनिशियल डायमीटर इस तरह से है। अब आगे क्या होता है कि ये डायमीटर इस तरह से हो जाने के कारण ब्लड प्रेशर जो है वो कम हो जाता है कि जैसे डायमीटर इंक्रीज होता है ब्लड वेसल्स का, ब्लड प्रेशर जो है वो डाउन हो जाता है। तो ये इंजेक्शंस लेने के बाद क्या होगा कि ये ब्लड वेसल इस तरह से हो जाएगी, मतलब कि इसके जो मसल्स है वो कॉन्ट्रैक्शन उनका हो जाएगा, जिससे ये डायमीटर इस तरह से कम हो जाएगा। जिससे क्या होगा, ब्लड प्रेशर की जैसे हमें फिजिक्स के कॉन्सेप्ट पता है कि जैसे डायमीटर कम होता है किसी भी पाइप का या फिर किसी भी जो जहाँ से कोई लिक्विड फ्लो करता है, तो जैसे ही डायमीटर कम होता है प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो जाता है। तो सेम लाइक that हमारे ब्लड वेसल्स के अंदर भी ब्लड प्रेशर जो है वो अब क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो उस तरह से ये काम करता है स्मूथ मसल्स का कॉन्ट्रैक्शंस करवा के, कि जो ब्लड प्रेशर को इंक्रीज करवाने में हेल्प करता है। दूसरा उसका फंक्शन हम देखें तो दूसरा फंक्शन है रिलेटेड टू द इन्फ्लेमेशन, कि इन्फ्लेमेशन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जो केमिकल है वो है हिस्टामाइन। तो ये हिस्टामाइन की जो इफेक्ट है उसको रिड्यूस करता है कि जो रिस्पॉन्सिबल बनता है इन्फ्लेमेशन और स्वेलिंग के लिए, कि जो हमें सूजन हो जाती है तो सूजन के लिए सबसे इम्पोर्टेंट एक ही एक मेडिएटर है वो है हिस्टामाइन। तो अगर समझो कि हिस्टामाइंस के जो रिलीज को कम करवा दे, उसकी इफेक्ट को समझो कि हम कम करवा देते तो ऑटोमेटिकली जो सूजन और इन्फ्लामेशन होती है वो कम हो जाती है। तो इसके ऊपर भी ये काम करता है। फिर inhibition of transmitted disease, smooth muscles का कॉन्ट्रैक्शंस करवाता है, एंड अल्फा टू से भी वो स्मूथ मसल्स का कॉन्ट्रैक्शंस करता है, करवाता है अल्फा वन से। बट अगर समझो कि ये बीटा रिसेप्टर से ब्लाइंड होता है तो स्मूथ मसल्स के कॉन्ट्रैक्शंस के साथ साथ स्मूथ मसल्स रिलैक्सेशन भी करवा सकता है। फिर हम देखें तो उसके हार्ट के ऊपर हम उसकी असर देखें तो हार्ट को क्या करता है, हार्ट के फंक्शंस को स्टिम्युलेट करता है। कैसे करता है, तो यहाँ पे जो ब्लड आता है वो ब्लड के फ्लो को ये करवाता है इंक्रीज, कि ब्लड फ्लो अच्छे से समझो कि जाएगा आपके हार्ट के अंदर कि जो कम हो गया था, जिससे हार्ट अच्छे से काम नहीं कर पा रहा था, तो ब्लड फ्लो को अच्छे से वहाँ पे पहुँचाएगा कि जिससे हार्ट जो है वो अपनी रिदम जो है वो फिर से पालेगा और वो प्रॉपर अपना काम करना स्टार्ट करेगा। साथों साथ हम देखें तो जब एयरवे हमारा ब्लॉक हो जाता है, कि समझो कि ब्रीथिंग में डिफ़िकल्टी हो रही है, सांस लेने में डिफ़िकल्टी हो रही है, तो उस वक्त क्या होता है कि जो हमारा एयरवे होता है तो उसका हम समझो कि सेक्शंस देखें तो इस तरह से आपका एयरवे हो गया है कि जो काफ़ी स्मॉल हम कह सकते हैं। अब ऐसा स्मॉल या फिर यहाँ पे ब्लॉकेज जैसे ऐसा हो गया हो तो आपको ब्रीथिंग करने में काफ़ी डिफ़िकल्टी हो। अब क्या करेगा ये मेडिसिन्स एड्रीनलिन कि ये जो डायमीटर था उसको इस तरह से इंक्रीज करवा देगा, जिससे क्या होगा कि जो मसल्स थे वो रिलैक्स हो गए, जिससे जो एयरवे था जो पहले काफ़ी स्मॉल था अब वो कैसा हो गया, थोड़ा वाइड हो गया, या स्मॉल या फिर जो नैरो हो जाता है एयरवे कि जिससे ब्रीथिंग में डिफ़िकल्टी होती है, वो एड्रीनालिन इंजेक्शंस देने के बाद इस तरह से थोड़ा वाइड हो जाता है और जब ये वाइड हो जाता है तो आसानी से एयर इसके थ्रू जो है वो आपके लंग्स तक पहुंच जाती है और पर्सन की जो ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी जो होती है वो सॉल्व हो जाती है। तो इस तरह से उसकी वर्किंग एंड मैकेनिज्म बनती है एड्रीनलिन इंजेक्शन की। अब समझना जरूरी है कि उसके, उसको कौन से Route से दिया जाता है और कौन सा Dose उसका स्पेशली होता है। तो स्पेशली डाइल्यूशंस के थ्रू ही ये इंजेक्शन को जो है वो दिया जाता है कि और जब आपको सब क्यूटेनियसली उसको इंजेक्शन देना है या फिर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शंस जो एक्सपर्ट्स देते हैं, तो उस वक्त उसका जो डाइल्यूशंस होता है ये, ये वायल के अकॉर्डिंग होता है कि one M L solution in a three M L single use vial जो है ये कि जिसके अंदर वन मिलीग्राम ड्रग है पर एम एल के, समझो कि एक एम एल कंटेंट यहाँ से लिया जाता है तो उसके अंदर एड्रीनलिन कितना रहेगा, वन मिलीग्राम जितना रहेगा। और ये डाइल्यूशंस तभी यूज़ करना है इसी तरह से कि जब आप इंजेक्शन सब क्यूटेनियस या फिर इंट्रामस्कुलरली देते हैं। और ख़ासकर जो Anaphylaxis shock के जो पेशेंट्स होते हैं, शॉक के पेशेंट, उनको ये इंट्रामस्कुलर ही Route से ही दिया जाता है, because intramuscular से जो एब्सॉर्प्शन होता है वो काफ़ी रैपिड हो जाता है और पेशेंट को जो है वो काफ़ी राहत मिलती है compare to the subcutaneous site. फिर आ, समझो कि आईवी दिया जाता है तो आईवी सिर्फ और सिर्फ डाइल्यूशन के बाद ही दिया जाता है और वो डाइल्यूशंस रहता है वन जेम टेन थाउजेंड। तो उसका मीनिंग समझो, वन जेम वन थाउजेंड की जो ओरिजिनल है आपका, उसका मतलब होता है कि वन मिलीग्राम पर एम एल की एक एम एल में वन मिलीग्राम जितना, तो वन जेम टेन थाउजेंड आप करते हैं तो ये हो जाता है zero point one milligram पर एम एल। तो जब आप उसको डाइल्यूशंस करके देते हैं प्रॉपरली, तो ये डाइल्यूशंस होना चाहिए कि जब आप उसको इंट्रावेनसली देते हैं, कि अगर आपको डाइल्यूशन नहीं करते आप तो आप सबक्यूटेनियस या फिर इंट्रामस्कुलरली ही उसको देना चाहिए, और डाइल्यूशंस करते हैं तो ये फॉलो करना चाहिए कि वन जेम टेन थाउजेंड डाइल्यूशन जो है वो होना चाहिए, मतलब कि पॉइंट वन मिलीग्राम पर एम एल इतना होने के बाद ही आप जो है वो उसको इंट्रावेनसली दे सकते हैं। तो ये खास एक डायरेक्शन ध्यान रखने की, don't use undiluted for IV की आईवी के लिए कभी भी ये वन जेम थाउजेंड वाला डाइल्यूशन वाला या फिर अनडाइल्यूटेड जो हम कहते हैं उसको कभी भी यूज़ नहीं करना है, बिकॉज उससे साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, बिकॉज इंट्रावेनसली देने से, क्योंकि आईवी जो है वो सबसे फास्टर Route है, डायरेक्टली वेन के अंदर ब्लड स्ट्रीम के अंदर मेडिसिन जाती है, तो उस वक्त जो है वो पेशेंट की कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो सकती है अगर आप गलती से भी आईवी देते दे देते हैं बिना किसी डाइल्यूशंस किए। तो ज़रूरी है कि बेस्ट सबक्यूटेनियस या फिर इंट्रामस्कुलरली ही ये इंजेक्शन को यूज़ किया जाए कि जो ये डाइल्यूशंस का जो वायल होता है। फिर आप समझते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट्स के साइड इफ़ेक्ट्स क्या होंगे ये इंजेक्शन के। तो सबसे पहले एनजाइटी, कि देखो यहाँ पे ये जो पर्सन है उसको चिंता हो रही है, एनजाइटी, और साथों साथ रेस्टलेसनेस, मतलब कि जब चिंता होती है तो रेस्टलेसनेस आ ही जाती है कि मतलब कि आप लेट नाइट तक सो नहीं पाते और आप जागते रहते हो लेट नाइट तक, कोई ना कोई चिंता आपको सताती है। तो ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स कई बार होते हैं ये इंजेक्शंस के रेगुलर यूज़ होने के बाद। फिर ट्रेमर, किस तरह से हाथों का कांपना, कि जिसको हम ट्रेमर कहते हैं इंग्लिश में, ऐसी कंडीशन भी होती है। वीकनेस आ जाती है कई बार, डिजीनेस जैसा फील करता है पर्सन, स्वेटिंग कि पसीना आ जाता है ये इंजेक्शंस के लिए देने के बाद, पाल्पिटेशंस जैसा फील करते हैं, पैलर मतलब किस तरह से पीलापन, कि ये वाला हाथ देखो तो आपको येलो विस देखने को मिलेगा कि जिसको हम कहते हैं पेलर, पीलापन, जबकि ये जो है वो आप देखो तो नॉर्मल रेडनेस जो है वो देखने को मिल रही है। तो इस तरह से ये साइड इफ़ेक्ट्स भी डेवलप होती है। फिर नोजिया, वॉमिटिंग कॉमन है, हेडेक, सर दर्द, और कई बार समझे कि ओवरडोज हो गया तो ओवरडोज से रेस्पिरेटरी डिफिकल्टीज होगी, बिकॉज एयरवे और ज़्यादा फैल जाएगा कि जो आप जो है वो प्रॉपर टॉलरेट ना कर पाओ। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होती है एड्रीनलिन इंजेक्शंस के ओवरडोज या फिर प्रॉपर यूज़ ना करने के कारण। फिर अब उसके वार्निंग्स देखें तो वार्निंग और कॉन्ट्राइंडिकेशन आप खास समझिए कि must follow the patient counselling before use, कि अगर कोई भी मेडिकल पर्सन इसको यूज़ कर रहा है तो पेशेंट काउंसलिंग करवाना काफ़ी ज़रूरी है, बिकॉज जो आप यहाँ पे रीजंस देखेंगे कि इसकी जो वार्निंग होती है ये इंजेक्शन की, तो उससे आपको पता चलेगा कि पेशेंट काउंसलिंग करना कितना ज़रूरी है। तो पहली कंडीशन की जो पहली वार्निंग कि अगर किसी को सिम्फेथोमाइमेटिक्स ड्रग्स की जो है वो एलर्जी है या फिर हाइपर सेंसिटिविटी है, जैसे कि ये एड्रीनालिन है, एपिनेफ्रिन है, नॉर एपिनेफ्रिन है, नॉर एड्रीनालिन, जैसे कोई भी सिम्फेथोमाइमेटिक्स ड्रग्स वगैरह जो होते हैं ऐसे, उसके एलर्जी है, कॉन्ट्राइंडिकेशंस जैसे है, हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है, तो उन लोगों को ये इंजेक्शन जो है वो नहीं देनी चाहिए। सेकंड, किसी की किसी को क्लोज एंगल ग्लूकोमा है तो ग्लूकोमा के पेशेंट को भी आप ये इंजेक्शन ना दे। तो आप समझो कि पेशेंट काउंसलिंग करोगे तो ही पता चलेगा कि पर्सन को ग्लूकोमा है या नहीं, तो ये काउंसलिंग ज़रूरी है। तीसरी हम देखें कि समझो कि उसको एनेस्थेसिया किसी दिया गया था और वो एनेस्थेसिया था हेलोथेन, तो हेलोथेन एनेस्थेसिया दिया हो तो उस वक्त एड्रीनलिन इंजेक्शन जो है वो यूज़ नहीं किया जाता है, बिकॉज उससे और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। चौथा हम देखें तो प्रॉपर क्वेश्चन के साथ यूज़ किया जाता है फॉर लीवर और किडनी डिसीज पेशेंट। कैसे पेशेंट्स के जिनकी किडनी ख़राब है, लीवर ख़राब है, तो उन लोगों को प्रॉपर काउंसलिंग के बाद ही जो है वो ये इंजेक्शन यूज़ करना चाहिए। और सेम प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान भी उसको प्रॉपर क्वेश्चंस के साथ, मतलब कि एक वार्निंग रहती है अगर यूज़ करते हैं तो, कि अगर बहुत ही ऐसे ज़रूरत है तो ही ऐसे कंडीशन में ये इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है, वरना कंप्लीटली आपको जो है वो एस ये सभी कंडीशंस के अंदर आप ये इंजेक्शन को यूज़ करना या फिर प्रीफर करना अवॉइड करें। तो ये था हमारा special lecture about the adrenaline injection, कि जिसको हम एपिनेफ्रिन भी कहते हैं। तो डिसीज एंड मेडिसिन रिलेटेड जो कोर्स है वो आप ज़रूर से एक्सेस करिए PHARMAROCKS की ऐप ऊपर, कि जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, iPhone app on app store, link description box में मिल जाएगी। तो एक्सेस करिए study material, test series and video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। कोई भी डिफिकल्टी हो तो आप ये नंबर पे कांटेक्ट करके हमें पूछ सकते हैं या फिर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। So good luck and all the best.